आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में CTET 2022 के एग्ज़ाम के लिए पर्यावरण एवं शिक्षा शास्त्र से रिलेटेड महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में जानेंगे, जिसमें हमारा आज का टॉपिक जो है पक्षियों के घोंसला है। इससे रिलेटेड सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को, तथ्यों को एवं सभी पक्षियों के बारे में जानेंगे, जो कि आपके सीटेट में दो प्रश्न यहाँ से आपको देखने को मिलते हैं। तो सभी चीज़ों को जो है बड़ी बारीकी से समझेंगे। मैं आपको बता दूं कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे चैनल को और अपने दोस्तों को शेयर करेंगे। CTET 2022 के एग्ज़ाम के लिए मैंने ईवीएस का जो पोर्शन है वो स्टार्ट किया हूँ, जिसमें मैंने दो चैप्टर पहले भी पढ़ा दिया है, जिसमें मैंने घरों के प्रकार और एक भोजन के बारे में मैंने आपको बताया है। आज हम इस टॉपिक में जानेंगे पक्षियों के घोंसले के बारे में। पहला आपका जो यहाँ पर पक्षी है वो है कलचिड़ी पक्षी, जिसे हम लोग इंग्लिश में इंडियन रॉबिन बर्ड बोलते हैं। इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, कलचिड़ी पक्षी जो होता है, इसका घर जो होता है, इसका जो घोंसला होता है, इसके बारे में जानेंगे और किस किस चीज़ से बनाता है इसके बारे में जानेंगे। खासकर जो है यही दो प्रश्न पूछे जाते हैं सभी, जो भी आपके इंडियन बर्ड हुए या जो भी फॉरेन बर्ड हुए। यहाँ देखिए, पहला जो बिंदु है यहाँ पर कि यह पत्थरों के बीच एवं मुलायम घोंसला बनाता है। ये क्या बनाता है? यह पत्थरों के बीच एवं मुलायम घोंसला बनाता है जमीन पर। मतलब कि ज़मीन पर आपको देखे होंगे कहीं कहीं पर जो है पत्थर बड़ा बड़ा रहता है ज़मीन पर रखा हुआ, उसी के बीच जो है वह मुलायम जो है घोंसला बनाता है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि कलचिड़ी पक्षी जो है यह घोंसला जो है कहाँ बनाता है, तो आप बोलेंगे कि पत्थरों के बीच मुलायम बनाता है, ज़मीन पर भी जो पत्थर होते हैं उस पर भी बनाते हैं, याद रखिएगा। अगला इसमें बिंदु है कि कलचिड़ी घोंसला बनाने में जो कलचिड़ी पक्षी है यह घोंसला बनाने में टहनी, जड़ें, ऊन, बाल, रुई आदि का प्रयोग करते हैं। यहाँ से आपका दो प्रश्न निकल के आ गया। अगर पहला प्रश्न पूछता है कि कलचिड़ी पक्षी जो है घोंसला कहाँ बनाता है, तो आप क्या बोलेंगे? पत्थरों के बीच मुलायम बनाता है। दूसरा प्रश्न कि यह घोंसला बनाने में किस किस चीज़ों का प्रयोग करता है, तो टहनी, जड़ें, ऊन, बाल, रुई आदि का प्रयोग करता है। अगला हम हम देखेंगे बिंदु में कि फाख्ता पक्षी के बारे में, डॉव बर्ड इसे बोलते हैं इंग्लिश में, फाख्ता पक्षी, समझ गए। इसके बारे में देख लेते हैं। तो इसमें भी जो है दो महत्वपूर्ण बिंदु दिया हुआ है। पहला यहाँ पर बिंदु है कि यहाँ देखिए, फाख्ता पक्षी जो होता है कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी में, मेहंदी के मेढ़ में अपना घोंसला बनाता है। याद रखिएगा, जो आपका डॉव बर्ड है ना, ये जो आपका कैक्टस का जो फूल देखे होंगे कांटेदार जो होते हैं, उसके बीच या मेहंदी के मेढ़ में, मेहंदी का जो पौधा होता है उसके मेढ़ में जो है घर बनाते हैं। तो यहाँ से दो चीज़ें आपको क्लियर हो गई कि फाख्ता पक्षी जो है अपना घोंसला कहाँ बनाता है भाई, तो वह जो है कैक्टस के कांटेदार जो पौधे होते हैं ना उसके बीच में और मेहंदी के मेढ़ में जो है अपना घोंसला बनाता है डॉब बर्ड, याद रखिएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, अगले बिंदु की ओर चलते हैं। तो देखिए अगला यहाँ पर जो आपका है गौरैया या कबूतर पक्षी के बारे में जान लेते हैं। अब अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि गौरैया जो पक्षी है और जो कबूतर पक्षी है यह घोंसला कहाँ बनाता है, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। स्पैरो एंड पिजन इसे हम लोग बोलते हैं बर्ड। देखिए तो यहाँ पर एक बिंदु आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण लिखा हुआ है कि गौरैया और कबूतर पक्षी जो है अपना घोंसला जो है मनुष्य के घरों में तथा पुराने खंडरों में बनाता है। कहाँ बनाता है? देखिए बस महत्वपूर्ण चीज़ों को ही बताऊंगा, इधर उधर की बातें आपको नहीं समझनी है और ना ही जाननी है। जो फैक्ट है, जो रियल प्रश्न पूछे जाते हैं उसी को जानना है। यहाँ पर प्रश्न पूछ सकता है कि गौरैया और कबूतर पक्षी जो है अपना घोंसला कहाँ बनाता है, तो यह जो है मनुष्य के घरों में तथा पुराने खंडरों में बनाता है। अगर आपने पुराने ज़माने की फिल्म देखा होगा तो पुराने पुराने खंडरों में वहाँ पर आपको कबूतर उड़ते हुए दिखाई देगा। वो पता नहीं किस तरह के वो सोच कर बनाते थे, लेकिन ये बात सत्य है कि जो कबूतर है, जो गौरैया पक्षी होती है, वो जो है मनुष्य के घर में अपना घोंसला बनाता है, नहीं तो पुराने खंडरों में बनाता है, याद रखिएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि डार्ज, देखो डार्जिन चिड़िया, जो डार्जिन चिड़िया होती है यह जो है अपना घोंसला कहाँ बनाती है, ये यह महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पर बिंदु देखिए, डार्जिन चिड़िया जो है अपने नुखूली चोंच से, जो उसकी नुखूली चोंच होती है ना, दो पत्तों को आपस में सिलकर घोंसला बनाती है। याद रखिएगा, दो पत्तों को आपस में सिलकर जो है घोंसला बनाती है। तो डार्जिन पक्षी अगर पूछता है कि यह घोंसला जो है कहाँ बनाती है, तो पेड़ पर तो बनाती है, लेकिन दो पत्तों को आपस में सिलकर बनाती है। और इसके चोंच जो होते हैं क्या होते हैं, नुकीले होते हैं, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि कौन ऐसे पक्षी है जो अपनी नुकीली चोंच से जो है पत्तों को सिलकर घोंसला बनाती है, तो डार्जिन चिड़िया, समझ गए, डार्जिन चिड़िया बनाती है। अगला यहाँ देख लेते हैं कि शक्कर, देखिए शक्करखोरा पक्षी, समझ गए, पर्पल सनबर्ड इसे हम लोग बोलते हैं, शकरखोरा पक्षी। इसे ये महत्वपूर्ण है, इसे प्रश्न पूछा हुआ प्रीवियस ईयर में देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर बिंदु महत्वपूर्ण क्या है कि यह जो है एक पेड़ या झाड़ी की शाखा पर लटकता घोंसला बनाता है, याद रखिएगा। अगर प्रश्न पूछता है कि लटकता घोंसला कौन सा पक्षी बनाता है तो आप क्या बोलेंगे, शकरखोरा पक्षी, याद रखिएगा। और यह पेड़ और झाड़ी के शाखाओं से लटकता झोपड़ा मतलब घोंसला बनाता है। इसमें जो है यह घोंसला बनाने में रुई का, सूखे पत्ते का, कपड़े, चिथड़े का प्रयोग करते हैं, समझ गए। अगर आपसे यहाँ प्रश्न जो इम्पोर्टेंट है यही कि कौन ऐसा पक्षी है जो लटकता घोंसला बनाता है, पेड़ से हो, पेड़ के टहनियों से हो, शाखाओं से हो, तो वो कौन ऐसा पक्षी है, शकरखोरा पक्षी है। और ये जो बनाता है घोंसला, इसको बनाने में जो है सूखे पत्ते, कपड़े, चिथड़े फटे हुए रुई का प्रयोग कर कर बनाता है। तो यहाँ से एक महत्वपूर्ण प्रश्न ये निकल रहा है कि कौन ऐसा पक्षी है जो शाखा से लटकता हुआ मतलब अपना घोंसला बनाता है, तो शकरखोरा पक्षी, याद रखिएगा। यहाँ एक बार रिवीजन कर ले हम लोग। गौरैया और कबूतर पक्षी जो होता है मनुष्य के घरों में और पुराने खंडरों में बनाता है। डार्जिन जो चिड़िया है वो दो पत्तों को सिलकर जो है अपना मतलब घोंसला बनाती है। और शकरखोरा पक्षी जो है ए, प, मतलब शाखा से लटकता हुआ जो है वह घोंसला बनाता है, समझ गए। और बनाने में जो है सूखे पत्ते, कपड़े और रुई का प्रयोग करता है। आगे बढ़ते हैं तो आगे जो है एक और महत्वपूर्ण जो है आपका वीवर, वीवर पक्षी देख लेते हैं वेवर वर्ड के बारे में, ये भी महत्वपूर्ण है। देखिए इसको अन्य नामों में जो है हम लोग जुलाही चिड़िया कहते हैं। अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि जुलाही चिड़िया किसे कहते हैं तो बीबर बर्ड को ही कहते हैं, समझ गए, वेबर बर्ड इसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं। तो जुलाही जो आपका चिड़िया है इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए वीवर पक्षी जो नर होते हैं ना वह घोंसला बनाते हैं। अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि कौन ऐसा पक्षी है जो अपनी मतलब मादा पक्षी के लिए घोंसला बनाता है तो वीवर पक्षी। और वीवर पक्षी में घोंसला कौन बनाता है तो नर पक्षी बनाता है। और उसमें रहती कौन है, मादा रहती है, समझ गए। उसमें मादा जो है रहती है, मतलब उसकी बनाता है जेंट्स और रहती है उसकी वाइफ, समझ गए। यहाँ देख लीजिएगा। और महत्वपूर्ण है कि वीवर बर्ड अपना घोंसला लालटेन के आकार का बनाती है जो कि टहनियों से लटकता हुआ रहता है, याद रखिएगा। अगर प्रश्न पूछे कि कौन ऐसा पक्षी है जो कि लालटेन की तरह लटकता हुआ घोंसला बनाता है तो वीवर पक्षी है। और वीवर पक्षी में जो है घोंसला कौन बनाता है तो नर पक्षी जो होता है, वीवर नर पक्षी जो होता है घोंसला बनाता है और उसमें जो है वीवर मादा पक्षी जो होती है रहती है, समझ गए, याद रखिएगा। और इसे हम लोग अन्य वर्ड में जो है जुलाही चिड़िया भी कहते हैं। तो ये आपको प्रश्न क्लियर हो गया यहाँ पर कि वीवर पक्षी को जो है हम लोग अन्य नामों में जुलाही चिड़िया कहते हैं। और यहाँ पर जो है नर जो पक्षी होती है, वीवर नर पक्षी जो होती है घोंसला बनाती है और उसमें मादा वीवर पक्षी जो है रहती है और इसकी घोंसला जो होता है लालटेन का आकार का जो है टहनियों से लटकता हुआ होता है, समझ गए। अगला हम देख लेते हैं सेवन नंबर मादा शुतुरमुर्ग के बारे में, समझ गए, ऑस्ट्रिच के बारे में देख लेते हैं। तो देखिए शुतुरमुर्ग जो होता है यह जो होता है उड़ने वाली पक्षी नहीं होती है, यह भारी भरकम चिड़िया होती है जो कि उड़ नहीं सकती है। यहाँ देख लीजिए मादा शुतुरमुर्ग जमीन को थोड़ा सा खोदकर अपना घोंसला बनाती है तथा अंडा देती है। जो मादा शुतुरमुर्ग होती है ना वो जमीन को खोदकर जमीन में ही जो है अपना घोंसला बनाती है। और यह पक्षी जो होती है मादा शुतुरमुर्ग यह उड़ने वाली पक्षी नहीं होती है, यह उड़ नहीं सकती है, समझ गए। और सबसे बड़ी पक्षी भी इसे कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अब हम जो है बगुला पक्षी के बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए बगुला पक्षी के बारे में दो महत्वपूर्ण बिंदु लिखी गई है। यहाँ देखिए बगुला जो होता है भैंस में बैठकर जो है उसको कीटों को खाता है, मतलब जो भैंस के पीठ में जो उसके शरीर में कीट मकोड़े होते हैं उसे खाता है बगुला। याद रखिएगा यह प्रश्न पूछा हुआ है और आपके एनसीईआरटी क्लास थ्री में भी अब आपको देखने को मिलेगा कि जो बगुला होता है वो भैंस के पीठ पर क्यों बैठता है, और ये प्रश्न पूछा हुआ है CTET 2000 एग्जाम में जो है।
तो मैं आपको बता दूं कि भैंस के पीठ पर जो है बगुला बैठकर जो है भैंस के पीठ पर जो उसके शरीर में जो भी कीट मकोड़े होते हैं ना उसे खाता है। इससे दो फायदे होते हैं कि बगुला को जो होता है भोजन मिल जाता है और कीटों से छुटकारा जो है भैंस को मिल जाता है, याद रखिएगा। तो बगुला जो पक्षी होती है वो भैंस पर बैठकर जो है कीटों को खाता है। अगला यहाँ पर है कि भैंसों को कीटों से छुटकारा मिलता है और बगुले को भोजन मिल जाता है। ये मैंने आपको बात बताया अभी, समझ गए ये बात को। अगला यहाँ देखिए, बसंत गौड़ी तथा कंठफोड़वा पक्षी, इसके बारे में देख लेते हैं। वुड पेकर बर्ड इसके हम लोग बोलते हैं। देखिए यहाँ पर जो बसंत गौड़ी और यहाँ पर जो आपका कंठफोड़वा पक्षी होता है इसके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ देखिए कंठफोड़वा और बसंत गोड़ी जो पक्षी होती है पेड़ के तने में छेद करके अपना घोंसला बनाती है। यहाँ देखिएगा ये पेड़ है ना, तो इसके बीच में जो है छेद करके जो है घोंसला बनाती है, ये पेड़ के टहनियों में या डालियों में, समझ गए, याद रखिएगा। कहाँ पर बनाती है तो तने में स्ट्रीम जो होता है उसका तना होता है, सखा होता है, उसमें जो है छेद करके, क्योंकि इसका कंठ फोड़वा इसका नाम इसलिए है क्योंकि इसका चोंच जो होती है लंबी होती है, लकड़ियों को आराम से कुदर देती है, समझ गए। अगला यहाँ देखिए, पेड़ के तने में छिपे कीड़ों को ढूंढ ढूंढ कर खाती है और यह भोजन जो होती है पेड़ में भी जो है बहुत सारे दीमक वगैरह होते हैं ना, उसको खाती है छुपे। तो अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि बगुला पक्षी जो है कहाँ बैठता है, तो भैंस के पीठ पर बैठता है। क्यों बैठता है? तो उसके कीटों को खाता है, इसे छुटकारा भैंस को मिल जाता है और उसको भोजन मिल जाता है बगुला को। अगला आपको पूछेगा कि बसंत गौड़ा गौड़ी या कंठफोड़वा पक्षी जो है अपना घोंसला कहाँ बनाता है, तो यह जो है पेड़ के तने में जो आपका डालिया होता है, सखाए होता है, उसमें छेद करके बनाता है और उसमें छुपे जो है कीड़े मकोड़े को अपना भोजन के रूप में खाता है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं। अब जो है यहाँ पर आपका आ गया है कौवा के बारे में, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। कौवा से प्रश्न पूछा हुआ है। अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि कौवा जो है अपना घोंसला कहाँ बनाता है, तो देखिए कौवा जो है पेड़ के सबसे ऊंची डालियों पर जो है अपना घोंसला बनाता है। मान लें कि ये पेड़ है ना, तो सबसे ऊंची डाली पर जो है कौवा अपना घोंसला बनाता है। और ये याद रखिए, अगर पूछता है कि कौवा के घोंसला में कौन रहता है, तो कोयल रहता है। कोयल जो है अपना घोंसला नहीं बनाता है। आगे है हमारा, हम देखेंगे उसी को। यहाँ देखिए पहले इसको क्लियर कर लेते हैं। तो कौवा जो है पेड़ के सबसे ऊंची डालियों पर जो है अपना घोंसला बनाते हैं। अगला यहाँ पर है कि कौवे के घोंसला में लोहे के तार, लोहे के तार टहनियों का प्रयोग करती है। कौवा जो घोंसला बनाती है उसमें लोहे का तार का प्रयोग करती है, टहनियों का प्रयोग करती है, कपड़ा वगैरह का प्रयोग करती है बनाने में। अगला यहाँ बिंदु है कि कौवा के घोंसले में कोयल अंडे देती है, याद रखिएगा। और कोयल रहती भी है, कौवा के घोंसले में जो है कोयल अंडे देती है, समझ गए ये बात को। अगला यहाँ देखिए कोयल के बारे में, कोयल अपनी घोंसला जो है नहीं बनाती है, वह कौवा के घोंसला मतलब को कौवा के बनाए हुए घोंसला में रहती है तथा अंडा भी वहीं देती है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि कौवा जो है अपना घोंसला कहाँ बनाता है, तो पेड़ के सबसे ऊंची डालियों पर बनाता है और यह घोंसला बनाने में जो है लोहे के तार का प्रयोग करता है, टहनियों का प्रयोग करता है, कपड़े उपड़े का प्रयोग करता है। अगर आपसे प्रश्न पूछेगा कि कोयल जो है अपना अंडा किसके घोंसले में देती है, तो यह कोयल जो है अपना अंडा जो है कौवा के घोंसले में देती है और कोयल जो पक्षी है वो अपना घोंसला नहीं बनाती है। ये बातें आपको समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं। अब हम उल्लू के बारे में जान लेते हैं। तो उल्लू के बारे में आपको तो ये जानकारी होगी कि इसे हम लोग जो है नाइट बर्ड के नाम से भी कहते हैं, मतलब निशाचर जानवर कहते हैं, क्योंकि इसे रात में दिखाई देता है, दिन में इसे दिखाई नहीं देता है। और यह जो अपना गर्दन जो होता है ना, ये अपना 260 से लेकर 270, इसको हम अप्रॉक्स जो है 360 डिग्री भी घुमा सकता है। अगला यहाँ देखिए प्रश्न, मतलब इसी के महत्वपूर्ण बिंदु को देख ले। उल्लू जो है पेड़ के खोखले भागों में ही अपना घोंसला बनाती है। जो उल्लू होती है ना, वो पेड़ के जो खोखला भाग होता है ना, उसमें अपना घोंसला बनाता है। और उल्लू जो है एक प्रकार का निशाचर जानवर है। निशाचर कहने का मतलब कि इसे रात में जो है दिखाई देता है और दिन में इसे दिखाई नहीं देता है, जो कि आपकी, जो कि अपनी गर्दन को जो है पीछे की ओर जो है 260 से लेकर 270 डिग्री तक जो है घुमा सकता है, लगभग लगभग जो है 360 डिग्री घुमा लेता है। अगर आपसे प्रश्न पूछेगा कि वो कौन सा ऐसा पक्षी है जो कि अपने गर्दन को जो है 360 डिग्री या 270 डिग्री या 260 डिग्री जो है घुमा लेता है, तो उल्लू है। और निशाचर जानवर कौन होता है या पक्षी कौन होता है, तो उल्लू है। और उल्लू घर अपना कहाँ बनाता है, घोंसला कहाँ बनाता है, तो पेड़ के खोखले भागों में बनाता है। ये महत्वपूर्ण है बिंदु, याद रखिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, मैना पक्षी के बारे में जान लेते हैं। देखिए तो मैना पक्षी जो है आपका, इसके बारे में महत्वपूर्ण यह है कि मैना पक्षी जो है रेगिस्तान में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? रेगिस्तान में। अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि मैना पक्षी जो है कहाँ पाई जाती है, तो रेगिस्तान में जो है मैना पक्षी पाई जाती है। अगला यहाँ बिंदु है कि मैना अपनी गर्दन को जो है झटके से पीछे कर लेती है। समझ गए, मैना जो पक्षी होती है ना, वो अपने गर्दन को जो है झटके से जो है पीछे कर लेती है। अगला यहाँ बिंदु है कि मैना पक्षी जो है ज़्यादातर जो है गांव के मैदानों में, खेतों में, ताल तलैया आसपास नजर आती है। समझ गए, मैना पक्षी आपको गांव में ज़्यादा देखने को मिलेगा, मैदानों में देखने को मिलेंगे, खेतों खलियानों में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर दो महत्वपूर्ण बिंदु निकल के आ रहा है। अगर पूछेगा कि कौन ऐसा पक्षी है जो अपने गर्दन को जो है मतलब झटके से पीछे कर लेती है, तो वह जो है आपका मैना पक्षी है। और कौन ऐसा पक्षी है जो कि रेगिस्तान में पाई जाती है, तो मैना पक्षी है। समझ गए। और मैना पक्षी ज़्यादातर जो होता है गाँवों में पाई जाती है, खेतों खलियानों में पाई जाती है, खुले मैदानों में पाई जाती है। याद रखिएगा। अगले प्रश्न यहाँ देखिए, चील के बारे में देख लीजिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है। तो मनुष्य की तुलना में जो है 4 गुना अधिक दूरी वस्तु को भी देख लेता है। अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि कौन ऐसा पक्षी है जो मनुष्य की तुलना में 4 गुना अधिक दूरी को भी जो है आसानी से देख लेता है, तो वो आपका जो है चील है। समझ गए, याद रखिएगा, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला यहाँ बिंदु देखिए कि चील सबसे ऊंचे पेड़ पर घोंसला बनाता है। चील जो घोंसला बनाता है वो सबसे ऊंचे पेड़ पर जो है घोंसला बनाता है। चील अपना घोंसला जो है इस्तेमाल कई सालों तक करता है और चील जो घोंसला बनाता है ना, इसका इस्तेमाल जो है वो बहुत सालों तक करता है। अगला यहाँ बिंदु है कि चील के घोंसले का आकार जो है 4 से 5 फीट चौड़ा होता है। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण 2-3 बिंदु निकल कर आया। अगर आपसे प्रश्न पूछेगा कि चील जो है अपना घोंसला कहाँ बनाता है, तो पेड़ के सबसे ऊंचे डालियों पर, मतलब ऊंचे स्थान पर बनाता है। अगला पूछेगा कि चील जो है अपना घोंसला जो है, मतलब ऐसा कौन सा जानवर है जो कई सालों तक जो है अपना घोंसला का प्रयोग कर लेता है, तो वो चील है। और एक और प्रश्न पूछ सकता है कि मनुष्य की अपेक्षा से, मतलब मनुष्य की ए, तुलना में चार गुना अधिक जो है दूरी तक को कौन पक्षी देख सकता है, तो वह जो है आपका चील है। फिर आपका जो है चील का जो घोंसला होता है वो कितना फीट चौड़ा होता है, तो चार से पाँच फीट जो है चौड़ा होता है। ये महत्वपूर्ण बिंदु याद रखिएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब यहाँ पर जो है मोरनी आ गया। मोरनी आपने जो है देखा होगा पीकॉक के बारे में, तो देखिए मोरनी अपना घोंसला जो है झाड़ियों एवं पेड़ों के नीचे डालियों में बनाती है। मोरनी जो मोर होता है या मोरनी होता है वो अपना घोंसला जो है झाड़ियों एवं पेड़ों की निचली पेड़ों की जो निचली डालियाँ होती है उसमें बनाती है। और मोरनी जो होता है रंग बिरंगे होती है। यहाँ पर बस यही आ रहा है। अगर पूछेगा कि मोरनी जो है अपना घोंसला कहाँ बनाती है, तो पेड़ों के, के निचले डालियों में बनाती है, साथ ही साथ झाड़ियों में बनाती है, याद रखिएगा बस। अब गिद्ध के बारे में देख लेते हैं। तो देखिए गिद्ध भी जो है ना, देखिए जैस जिस तरह आपका चील था ना उसी तरह गिद्ध भी है। ये भी जो है मनुष्य के मतलब तुलना में चार गुना अधिक दूरी को वस्तु को देख पाता है आसानी से, समझ गए। मरे हुए जानवरों को खाता है। अगर आपसे पूछता है कि गिद्ध और चील जो है किसे खाता है, तो मरे हुए जानवरों को खाता है। इसके महत्वपूर्ण बिंदु को देख लें। गिद्ध अपना घोंसला जो है सुनसान स्थानों पर, पेड़ों पर, चट्टानों पर की दरारों में तथा चील के छोटे हुए घों मतलब छोड़े हुए घोंसलों में बनाती है। चील और जो गिद्ध होता है ना, दोनों एक ही टाइप के मतलब है। ये भी जो है मांस खाते हैं और मरे हुए जानवरों को खाते हैं। और यह जो गिद्ध होता है, देखिए चील जो होता है सबसे पेड़ की ऊंची डालियों पर बनाता है अपना घोंसला, लेकिन गिद्ध जो होता है ना चील के छोड़े हुए घोंसला में भी बना लेता है। और यह जो भी है मनुष्य की तुलना में चार गुना अधिक दूरी तक के देख सकता है चील और गिद्ध, याद रखिएगा। और यहाँ पर प्रश्न आ रहा है कि गिद्ध जो है अपना घोंसला जो है सुनसान स्थानों पर, पेड़ों पर, चट्टानों पर बनाता है। तो ये बातें आपको समझ में आ गई। यहाँ पर दो तीन चार प्रश्न ये निकल कर आया कि कौन ऐसा पक्षी है जो कि मनुष्य की तुलना में चार गुना अधिक दूरी तक के वस्तुओं को आसानी से देख लेता है, तो वो आपका गिद्ध भी है और चील भी है। और मरे हुए जानवरों को कौन ऐसे जानवर मतलब पक्षी खाता है, तो गिद्ध और चील दोनों। और किसके मतलब चील के जो चील होता है ना उसके छोड़े हुए घोंसला में कौन रहता है, तो गिद्ध रहता है, समझ गए मेरी बात को। और गिद्ध जो अपना घोंसला होता है सुनसान जगह पर, पेड़ों पर और चट्टानों में बनाता है। आगे बढ़ते हैं, अब हम महत्वपूर्ण बिंदुओं को देख लेते हैं जो कि पक्षियों से रिलेटेड है। देखिए पहला यहाँ पर है कि पक्षियों के पंख उड़ने, सर्दी गर्मी से बचने हेतु रूपांतरित होते हैं। अब जो पक्षी के पंख होते हैं ना वो क्यों होते हैं, वो उड़ने में सहायता करते हैं, सर्दी गर्मी से बचाने में सहायता करते हैं, याद रखिएगा। पक्षी के जो पंख होते हैं ना वो उड़ने में सहायता करती है और साथ ही साथ सर्दी गर्मी वर्षा से बचाती है। अगला यहाँ पर है कि पक्षियों की चोंच में दांत नहीं होते हैं। पक्षियों की जो चोंच होती है ना उसमें दांत नहीं होते, कोई भी पक्षी के जो है दांत नहीं होते हैं। अगला यहाँ पर है कि पक्षियों के हृदय में चार कोष्ठक होते हैं। मनुष्य के हृदय में भी जो है चार चेम्बर होते हैं और पक्षियों के भी हृदय में चार कोष्ठक होते हैं। अगला यहाँ पर है, ये महत्वपूर्ण याद रखिएगा, एमू, देखिए एमू कीवी पेंगुइन, रिया और शुतुरमुर्ग ना उड़ने वाली पक्षी है। ये देखिएगा, एमू जो पक्षी है, कीवी जो पक्षी है, पेंग पेंगुइन जो पक्षी है, रिया एवं शुतुरमुर्ग जो पक्षी है, ये सब पक्षी जो है उड़ने वाले नहीं हैं, याद रखिएगा। आगे चलते हैं तो अगला यहाँ पर बिंदु है कि पक्षी केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं अप्रैल माह में। पक्षी जो है केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं, रहने के लिए नहीं। वो तो हमेशा उड़ते ही उधर रहते हैं, रहते भी हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है अंडे देने के लिए ही घोंसला बनाते हैं और अंडे जो है अप्रैल माह में वो देते हैं। अगला यहाँ पर है कि पक्षी की हड्डी जो होती है खोखली होती है। अगर प्रश्न पूछे कि पक्षी की जो हड्डी होती है कैसी होती है, तो खोखली होती है, उसमें हवा भरी हुई होती है। पक्षी के जो हड्डी होती है वो खोखली होती है और उसमें हवा भरी हुई होती है। अगला यहाँ पर है चील, बाज एवं गिद्ध हमसे चार गुना अधिक जो है दूरी तक को देख सकता है। मनुष्य की तुलना में जो है कौन ऐसा जानवर है जो चार गुनी दूरी स्थिति जो वस्तु है उसको आसानी से देख लेता है, तो चील, बाज और गिद्ध है, याद रखिएगा। अगला यहाँ पर है कि पक्षी एक ही समय में दो आंखों से दो अलग अलग चीज़ों पर नज़र देख सकता है। पक्षी जो है एक ही समय में दो आंखों से जो है दो अलग अलग वह चीज़ों को जो है नज़र डाल सकता है, ये उसकी खासियत है। अगला यहाँ पर है कि पक्षी देखते हुए अपनी गर्दन को ज़्यादा घुमाते हैं क्योंकि उनकी आंखों की पुतलियाँ घूम नहीं सकती। पक्षी की जो पुतलियाँ होती हैं आँख की वो नहीं घूम सकती, इसलिए जो है पक्षी को आप जब देखेंगे वो अपनी गर्दन को दाएं बाएं आगे पीछे करते रहती है, ज़्यादातर घुमाते रहती है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं तो आगे हम देख लेते हैं यहाँ पर जी, यहाँ पर देखिए, रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को सफ़ेद व काला ही देखते हैं, याद रखिएगा। रात में जागने वाले जो भी जानवर होते हैं ना, उसे हर चीज़ जो है सफ़ेद और काला ही दिखाई देता है, ये भी महत्वपूर्ण बिंदु है। अब हम कुछ और पक्षी के बारे में जान लेते हैं जो कि हमारा लास्ट ही यह बिंदु है। यहाँ पर देख लेते हैं जी, यहाँ पर सत्रह नंबर में देखिए, सूर्य पक्षी आमतौर पर जो है यह भोर में दिखाई देता है। अगर प्रश्न पूछेगा कि आमतौर पर जो है भोर में कौन सा पक्षी दिखाई देता है, तो सूर्य पक्षी कह सकते हैं, समझ गए। कभी कभी कोयल भी दिखाई देता है, लेकिन सूर्य पक्षी जो है आमतौर पर भोर में दिखाई देता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बिंदु लिखा हुआ है कि सूर्य पक्षी पेड़ों के टोफकी तनों का, देखिए दोफनी तनों का घोंसला बनाती है तथा छोटे पौधे, पेड़ या झाड़ियों की शाखा से लटकता हुआ या छोटा सा घोंसला बनाता है। जो सूर्य पक्षी जो है ना आमतौर पर भोर में दिखाई देता है और यह अपनी घोंसला जो है छोटे पौधों से, पेड़ों या झाड़ियों से शाखा से लटकता हुआ छोटा सा घोंसला बनाती है, यह समझ गए। और यह जो पाई जाती है भारत भारतीय महाद्वीपों के उत्तरी हिस्सों में पाई जाती है सूर्य पक्षी। अगर प्रश्न पूछता है कि सूर्य पक्षी कहाँ पाई जाती है, तो भारतीय उपमहाद्वीपों के उत्तरी हिस्सों में पाई जाती है और इसे हम लोग आमतौर पर जो है भोर में दिखाई देती है। और सूर्य पक्षी जो है दोफकी तनों का घोंसला बनाती है, समझ गए, दोफकी तनों का। और यह जो है छोटे पेड़ों, पौधे, झाड़ियों एवं शाखा से लटकता हुआ घोंसला बनाती है। अगला यहाँ पर देख ले, भारतीय रॉबिन पक्षी के बारे में देख लेते हैं। भारतीय रॉबिन यह पेड़ों पर घोंसला बनाते हैं, समझ गए, यह पेड़ों पर घोंसला बनाते हैं। अगला यहाँ बिंदु देख ले, सामान्य मादा रॉबिन पक्षी ही घोंसला बनाते हैं, याद रखिएगा। उधर भी आपने देखा था मादा पक्षी घोंसला बनाते हैं। वैसे यह पक्षी घरों के दीवारों पर घोंसला बनाते हैं, लेकिन संबंध बनाने के लिए आपस में मिलते हैं, समझ गए। यह जो है घोंसला जो है घरों में दीवारों पर घोंसला बनाते हैं, लेकिन संबंध बनाने के लिए आपस में मिलते हैं। भारतीय रॉबिन पक्षी जो कि पेड़ों पर बन, मतलब घोंसला बनाते हैं। अगला यहाँ पर जो है बारबेट पक्षी, यह अपना घोंसला जो है पेड़ के अंदर छेद में बनाता है। पेड़ के अंदर जो छेद होती है, खोखली भाग होती है, उसमें बनाता है। और यह जो है भारतीय महाद्वीप और दक्षिणी पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों में निवास पक्षी है, समझ गए। जो आपके बारबेट पक्षी है यह भारतीय महाद्वीप, उपमहाद्वीप एवं दक्षिणी पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों में निवास पक्षी है। तो मुझे लगता है कि पक्षियों के निवास, पक्षियों के घर के बारे में जो भी मैंने महत्वपूर्ण आपको बातें बताई अभी, आपको सभी बातें समझ में आई होगी। तो आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।